हिंदु धर्म में माग महिने में आने वाली पूरी मातिती को माग पूरी मा के नाम से जाना जाता है इस बार माग माह में पूरी मा 24 फरवरी 2024 को मनाई जाएगी इस खास अवसर पर जगत के पालनहार भगवान विश्नु और मा लक्ष्मी की उजा और वुरत करने का विधाम है इसके अलावा इस दिन पवित्र नदी में इसनान और कुछ विशीश चीजों का दान करने का भी महत्व है मानिता के अनुसार ऐसा करने से सादक की मन चाही मनो कामनाय पूरी होती है और शुफल की प्राप्ती होती है आईए जानते हैं मार्क पुर्णीमा के दिन गंगा इसनान और दान करने के महत्व के बारे में पुर्णिमा के दिन लोगों को कौन से कारी करने से वर्जीत होना चाहिए वो कारी नहीं करना चाहिए हर हर महादे जैवाबाविद दिनाथ सबसे पहले बड़ी बात ये है कि बारह महीना में माध महीना अगहन महीना और बैसाख ये तीन महीना जो है बहुत सुभदायक महीना होता है और महीना में भी पुर्णिमा के दिन यह जो है जिस प्रकार से कार्थिक सनान बैसाख सनान होता है उसी प्रकार से माघ में भी सनान होता है तो माग सनान का विशेश फल है उसमें भी जो पुरुणिमा के दिन है उस दिन तो हमारे हिंदू सनातन धर्व में कुछ ऐसे काल जहें जो कदापी नो करना चाहिए उसे करने से आपके धर्व में हानी होती है जैसे पुरुणिमा के दिन भगवान भूले नाथ और विश्न और विशेश रूप से होती है तो उस दिन कदापी मान समदीरा का सेवन नो करें शात्रिक भोजन ही करें उस दिन कभी भी वैसे भोजन को नो करें जो दुसित हो और उस दिन बाल नाखुन कदापी नो कटवाएं काले वस्त्र का धारन नो करे और विसेश रूप से किसी को अप सब्द छोटा बात बोलने का कृपार नो करे उस दिन जदी आप बोलते हैं तो उस छोटे से बात में खोटे से बात में आपको हानी होगी लेकिन विसेश रूप से आप को हानी तो पुर्णीमा के दिन ये सब करमों से बचना चाहिए सनातन धर्मीों को लेकिन विसेश करके पुर्णीमा का संजम रखना चाहिए लोकल 18 देवघर से परमजित सेंग की रिपोर्ट ये वीडियो जोदिश आचार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बनाई गई है लोकल 18 इसकी पुस्टी नहीं करता है